नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं चंद्रशेखर और आप देख रहे हैं khetibaadi यूट्यूब चैनल। तो किसान साथियों, आज हम बात कर रहे हैं lehsun ki katayi की, जो कि अभी लहसुन कटाई की जो सीज़न चल रही है, इसमें बहुत सारे किसान भाइयों को भाव में बिकने में यह दिक्कत आती है, लहसुन को बेचने में यह दिक्कत आती है कि उनका माल तो अच्छा जम जाता है, लेकिन सिर्फ कटाई की वजह से वो एक अच्छे दाम पर नहीं बिक पाता है। तो किसान साथियों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है, जो कि लहसुन की जो चौपाई करते हैं किसान, उनके लिए बहुत ही शानदार वीडियो ये होने वाला है। तो किसान साथियों, वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो कैसा लगा यह हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और बहुत ही अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और किसान साथियों, आप यदि इस चैनल पर पहली बार आएँ तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो किसान साथियों, अब हम बात करते हैं इसकी कटाई की। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, हम एक दराते का यूज़ करते हैं और इस प्रकार लहसुन को पकड़ के उसकी जड़ अच्छे से साफ़ करते हैं। जड़ थोड़ी बहुत रह जाए तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम इसको सफाई करके जब बेचते हैं उस टाइम इसको चाकू से हम साफ़ कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, अगर बड़ा या अच्छी साइज़ वाला माल है तो कम से कम दो से तीन इंच बड़ी साइज़ में हम इसमें डंखल रख सकते हैं, जो कि डंडी आप देख पा रहे हैं। दो से मीडियम साइज़ में दो से ढाई इंच की और बड़े माल में दो से लगभग ढाई पौने तीन, तीन नहीं तो पौने तीन इंच की आप इसमें डंडी रख सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसकी कटाई बहुत ही शानदार तरीके से हमने की है और इस प्रकार का माल मंडी में हम साफ करके ले जाते हैं तो बहुत ही अच्छे दाम पर बिकता है। तो किसान साथियों, इस प्रकार की आप कटाई कर लेवें, दो इंच तो लगभग आप रखें ही और बड़े माल में दो से ढाई इंच की डंखल आप कर सकते हैं। ये बिना साफ किया माल भी आपको इस प्रकार का दिख रहा है, साइज के हिसाब से आप इसकी डंडी रखें। ये अगर अच्छी डंडी है, साइज अगर अच्छी है, डंडी अच्छी है, कटाई सही साट की है, तो हम साफ़ करने और बेचते टाइम इसे हम अच्छे दाम पर बेच सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।